नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Niku Choudhary व्लॉग्स में। आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं लखन पाई भम्मोरी जो भी इनके घर में हो रहा है ना उससे रिलेटेड और इनकी लेटेस्ट वीडियो के से रिलेटेड। वो शुरू करने से पहले एक बात मैं कहना चाहूँगी, मैंने दो तीन वीडियोस टॉपिक पर बनाई है, तो मैं देख रही हूँ कि लोगों के ना अलग अलग इस पर रिएक्शन आ रहे हैं। कुछ लोग किसी का फेवर कर रहे हैं, कुछ लोग किसी का फेवर कर रहे हैं। आपसे एक ही बात कहना चाहूँगी, आप अपने पसंदीदा को फेवर कर रहे हैं वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सामने वाले को कहे, किसी को कुछ गलत ना कहें, क्योंकि आखिरकार वो है फैमिली ही और वो लोग सब कुछ दिनों में आपके एक साथ दिखने वाले हैं। ऐसा नहीं होगा कि वो लोग अलग ही हो गए हैं या फिर वो कभी साथ में नहीं दिखेंगे, कुछ दिन में सभी साथ में दिख जाएंगे। तो ऐसा भी कुछ ना लिखे जो फिर आपको बाद में बुरा लगे कि अरे यार हम तो ये सोच रहे थे और हो गया ये। क्योंकि देखिए एक सच्चाई बताती हूँ मैं, कितना ही अंदाज़ा लगा लिया जाए सोशल मीडिया की लाइफ को देखकर, कितना ही कुछ बोल लिया जाए, लेकिन असलियत क्या है वो तभी पता चलती है जब इंसान उन कंडीशंस में रहता है। तो हम यहाँ पे किसी एक को या फिर किसी दूसरे को गलत नहीं ठहरा सकते। तो इसलिए मैं यही कहूँगी कि ना तो Neetu को हम ज़्यादा गलत कह सकते हैं, Neetu लखन को, और ना ही कृतिका को, और ना ही हम जो पाई भम्मू और या फिर ये कहें कि सैंडी, इनको भी किसी को गलत नहीं ठहरा सकते हैं। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जो समझने की है, लेकिन वही है ना कि इंसान पर जब बीतती है तब उसको पता चलता है कि हो क्या रहा है। पाई सामने आए हैं फिर से, आपको बताया था मैंने कि इंस्टाग्राम स्टोरी पर उन्होंने कहा था कि आ, मैं एक्शन लूँगा गलत खबरों को फैलाने वालों के लिए। तो अभी शायद उस चीज़ पर भी पाई को काफ़ी कुछ सुनने के लिए मिल रहा है। और पाई अब जब भी फैमिली पर कुछ प्रॉब्लम होती है, पाई जो है सामने आते हैं और इस पर क्लेरिफिकेशन देते हैं। तो यहाँ भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पाई को मिल रहे थे भम्मू के चैनल के द्वारा, तो अब उस पर भी पाई सामने आए हैं और बहुत अच्छी अच्छी बातें कही हैं। लेकिन कई बार मुझे ऐसा लगता है कि पाई को शायद क्लियर बात ना करके घुमा फिरा के ज़्यादा करने की आदत है जो कुछ लगता है, और या फिर ये कहे कि अब पाई का गुस्सा जो है वो प्यार में झलक रहा है। पाई गुस्सा तो बहुत है कि भाई इस तरीके के कमेंट आ रहे हैं, ये है वो है, लेकिन वो कुछ कर नहीं पा रहे हैं क्योंकि प्रॉब्लम फैमिली के अंदर से हो रही है। अब जो लोग जो चीज़ देखेंगे वो चीज़ तो लोग बोलेंगे ना, तो इसी वजह से उनको थोड़ा सा कुछ अलग सुनना पड़ रहा है। लेकिन पाई ने यहाँ पे कुछ सवाल उठाए हैं लोगों के ऊपर। पाई ने कहा है कि आपके बच्चों को आप संभालिए, या इस तरीके की चीज़ें कही हैं कि मेरे तो सारे बच्चे कामयाब हैं, लेकिन ये बच्चे जिस तरीके की हरकतें कर रहे हैं कि कमेंट्स कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, वो चीज़ें बाद में दिक्कत कर जाएगी। सोशल मीडिया पे ज़्यादा ध्यान ना दे, अपने ऊपर ध्यान दे, ये है वो है। तो पाई से एक सवाल मैं करना चाहूँगी कि पाई, जब यही बच्चे यही लोग आपकी फैमिली के शादी के फंक्शंस में आपकी फैमिली के साथ में हमेशा खड़े रहते हैं, पॉजिटिव चीज़ें रखते हैं, तो वो बच्चे, वो लोग, वो फैमिली, वो माँ बाप सब सही होते हैं।
क्योंकि वो आपकी फैमिली को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर अभी आपकी फैमिली में Controversy चल रही है तो उसके ऊपर लोग बात कर रहे हैं तो वो फिर गलत कैसे हो गया? हाँ, मैं ये कहती हूँ कि अगर उसकी वजह से आपको कोई मेंटली हरेस किया जा रहा है तो वो चीज़ गलत है कि वो चीज़ लोगों को नहीं करनी चाहिए। उसके हम भी खिलाफ है कि भाई मेंटली हरेस ना करें, गलत कमेंट ना करें, गलत चीज़ें ना बोले। लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि आप अपने बच्चों को इन चीज़ों से दूर रह के, क्योंकि अगर ये बच्चे, अगर ये माँ बाप आपके व्लॉग्स भी देखना बंद कर देंगे दूर रहने के लिए, तो फिर आपके व्लॉग्स का क्या होगा, फिर आपकी सोशल मीडिया का क्या होगा, तो फिर क्या होगा अगर आपके चैनल पर व्यूज़ ही नहीं आएंगे। तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि हाँ दूर रहिए। हाँ, इतना ज़रूर है, कुछ बातें आपने कही है कि मोटिवेशन वाली चीज़ें देखें, जो मोटिवेट हो ऐसी चीज़ें देखें। और मैं एक बात कहना चाहूँगी कि अगर आप इनकी फैमिली के अलग-अलग व्लॉग्स भी देखें ना तो काफ़ी पॉजिटिविटी आपको लगेगी इनके व्लॉग्स में। तो इसलिए मैं खुद इनके व्लॉग्स सभी के देखना पसंद करती हूँ, फैमिली वालों के सबके देखना, क्योंकि पॉजिटिविटी आती है। बट जहाँ पर Controversy चलती है उनकी भी तो बात की जाती है ना, तो आप उस चीज़ को यहाँ पे डिसएग्री नहीं हो सकते कि सिर्फ आप अच्छी चीज़ें देखें हमारी। अगर कुछ हमारी फैमिली में कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो उन सब चीज़ों से, उन मैटर से दूर रहें। चलिए अब इसके साथ में एक चीज़ और बताती हूँ मैं। अभी दो दिन पहले, एक या दो दिन पहले जो अभी जो भम्मू हैं उनके साथ में आपको याद होगा कि उनका भतीजे रहा करते थे, जिन्हों की अब जाकर उन्होंने अपना अलग से चैनल बना लिया है, वो भी सामने आए हैं क्योंकि लोग उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सवाल कर रहे थे कि कौन गलत है कौन सही है। वहाँ पर आकर उन्होंने खुले आम lakhneet का सपोर्ट किया है। उन्होंने कहा है कि मेरे भैया भाभी के बारे में जो बातें फैल रही है वो बहुत गलत है, वो मेरे लिए मोटिवेशन है, इसलिए मैं उनको कॉपी करता हूँ। और अगर आप कुछ मुझसे पूछना चाह रहे हैं मेरी फैमिली के अंदरूनी चीज़ें, तो वो मैं नहीं बताऊँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इस तरीके से मेरी फैमिली की जो बातें हैं वो सामने आए। ये चीज़ें भी देखने के लिए मिल रही है कि फैमिली में कुछ तो चल रहा है जो सामने नहीं आ रहा है। और मैं पाई से एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि पाई, अगर आप खुद इन चीज़ों को क्लियर कर देते फैमिली में बैठकर, फैमिली के अंदर, तो शायद लोग ये बातें ही नहीं करते, लोग ये चीज़ें उठाते ही नहीं हैं। लोग वहाँ बोल रहे हैं जहाँ पर उनको लग रहा है कि ऐसा कुछ हो रहा है। और अगर सोशल मीडिया पर कोई इंसान है, चाहे वो कैसा भी है, और अगर वो कोई एक्टिविटी कर रहा है अच्छी या बुरी, तो उस पर बात करने का वो लोगों को हक दे रहा है। अगर मैं यहाँ पर रिएक्शन दे रही हूँ या न्यूज़ दे रही हूँ तो मैं भी उन लोगों के बारे में बात कर रही हूँ। लेकिन अगर मैं भी व्लॉगिंग करूँगी या मैं अपने रिएक्शन में कुछ गलत बोलती हूँ या फिर कुछ गलत करती हूँ, तो लोग भी उस पर बोलेंगे, लोग भी उस पर रिएक्ट करेंगे। यहाँ पर सोशल मीडिया है, सेम वही हालात है जो आपके घर के फैमिली के बाहर होती है, यानी कि नॉर्मली सोशल लाइफ में होती है। लोग होते हैं तो बात करते हैं जब तक उनको बात क्लियर नहीं होगी। बाकी हम यही चाहेंगे कि आपकी फैमिली एक हो जाए और सोशल मीडिया पर अगर लोग आपसे सवाल कर रहे हैं और चाह रहे हैं ना कि फैमिली एक हो जाए, तो सोचिए वो आपको कितना प्यार करते होंगे जो लोग इस तरीके से आपकी फैमिली के लिए परेशान हैं। लेकिन आप उसको किस तरीके से देख रहे हैं कि लोग आपकी फैमिली के मज़े ले रहे हैं, ऐसा नहीं है। लोग परेशान हैं, वो आपको चाहते हैं कि आपकी फैमिली साथ में हो, इस वजह से आपकी ज़्यादा बात हो रही है। एक बात और कहना चाहूँगी मैं, इनकी मुझे बातें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि ये खुद एक धरती से उठे हुए आदमी हैं जिन्होंने ज़ीरो से शुरू किया था और आज देखिए ये लोग कहाँ हैं। अच्छी बात है, मोटिवेट कर रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, इन चीज़ों पर ध्यान दो, लेकिन कहीं ना कहीं अपना ही बच्चों का काम डुबाने में लगे हुए हैं। तो सोशल मीडिया पर काम ना देखें आप ज़्यादा जो है अपने पढ़ाई पर ध्यान दें, तो पाई की बात सुने और पढ़ाई पर ध्यान दें, सोशल मीडिया पर ध्यान ना दें, चाहे आप किसी को फेवर कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो हम तो अंत में यही कहेंगे कि देखो अंत भला तो सब भला। यही चाहते हैं लोग कि आपकी फैमिली एक साथ हो, एक साथ दिखे और शायद शायद वो लोग जल्दी एक साथ दिखने भी वाले हैं। अभी lakhneet, लखन और Neetu दोनों जा रहे हैं मलिक फैमिली के साथ में वैष्णो देवी। अभी ये कंफर्म नहीं है कि मलिक फैमिली के साथ जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, लेकिन अभी मलिक फैमिली ने भी कुछ दिन पहले ये डिक्लेयर किया था कि rawat Family पूरी की पूरी जा रही है। लेकिन जो लड़ाई झगड़ा हो रहा है उसके बाद ये देखने के लिए मिल रहा है कि rawat Family में से तो शायद उम्मीद ये नहीं है कि पूरी फैमिली जाएगी, क्योंकि अगर पूरी फैमिली जाती तो अब तक इस चीज़ का जो है खुलासा हो चुका होता। लेकिन Neetu बोल चुकी है कि वो वैष्णो देवी जा रहे हैं, तो शायद मलिक फैमिली के साथ में लखन और Neetu दोनों ही जा रहे हैं घूमने के लिए। तो हम तो यही कहेंगे कि पॉजिटिव रहिए, अच्छे रहिए और जल्द ही जल्द एक साथ लोगों को आप दिखिएगा, क्योंकि लोग आपकी फैमिली को बहुत प्यार करते हैं, मानते हैं। और अगर आपकी फैमिली में कोई लड़ाई झगड़ा होता है, जैसे खुशी होती है तो खुशी की बात होती है और कोई सेलिब्रेशन होता है तो सेलिब्रेशन की बात होती है, ऐसे ही लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो Controversy की तो बात होगी ही। ज़्यादा इन चीज़ों के लिए ना सोचे। हम लोगों से भी ये कहेंगे कि थोड़ा सा पोलाइट रहें एक दूसरे पर। अगर आप छींटाकशी कर रहे हैं तो उसमें भी कुछ ऐसा आप ना लिखे जो कि आपको बाद में आपको भी पछताना पड़े, क्योंकि यह है फैमिली आज अलग है तो कल को एक साथ दिखेगी। ऐसा भी ना हो आपके किसी के कमेंट की वजह से इनकी फैमिली में इतना ज़्यादा मनमुटाव हो जाए कि ये लोग उन चीज़ों को भूल ही ना पाए। चलिए हम करते हैं वीडियो को यही पे एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.